1.5 मंथ का जो है चिक आप लोगों को अभी मैं इसको रिकवर करके दिखाऊंगा। ये दो दिन से जो है यहाँ पर कोने में बैठा हुआ है और खाना भी नहीं खा रहा और काफ़ी जो है वीक हो गए।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग ठीक होंगे। तो आज की वीडियो में बात करेंगे कि चिक को जो है एक तो ये है कि इनको आई भी हो जाती है और दूसरा ये है कि अगर आपका चिक जो है वो बीमार पड़ जाता है तो किस तरह मैं रिकवर करता हूँ और स्टेप बाय स्टेप जो है आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। काफ़ी इजी है इंशाल्लाह, और वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आप लोग को समझ आ जाए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि ज़्यादातर Chicks जो है अर्ली स्टेज में ही बीमार होकर मर जाते हैं। तो इसलिए आप लोगों को आज मैं इनके बचाने का तरीक़ा बताऊंगा। और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
फर्स्ट स्टेप जो है आप लोगों ने Chicks का जो है स्टूल देखना है। आप लोग देख सकते हैं कि येलो कलर का स्टूल जो है ये पास कर रहा है। इसका मतलब ये है कि इसका जो है थोड़ा सा dehydration हो गया है, उसकी वजह से weakness है। तो अभी आप लोगों ने करना क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। पहले जो है आप लोगों ने फ्लाइजिल इसको सिरप पिलाना है ताकि इसका dehydration रुक जाए। फर्स्ट स्टेप आप लोगों ने यही करना है। थ्री सी सी सिरंज में आप लोगों ने टू सी सी जो है फ्लाइजिल भरना है, क्योंकि एज के हिसाब से जो है आप लोगों ने करना है। अभी इस चिक का जो है एज आलमोस्ट तकरीबन वन एंड हाफ मंथ हो गए। तो ये देखें मैं टू सी सी तक जो है इसको अभी पिला दूंगा orally. उन्हें पानी लेना है और पानी में जो है आप लोगों ने ओ आर एस को मिक्स कर देना है, थोड़ा सा हल्का सा डालकर dehydration के लिए जो है आप लोगों ने यूज़ करना है। इसकी weakness जो है ख़त्म हो जाएगी और dehydration भी इसकी जो है ख़त्म हो जाएगी। ये देखिए गाइस, इसको थोड़ा सा जो है पानी में आप लोगों ने मिक्स करना है। जहाँ पर Chicks को रखोगे वहाँ पर इसको डाल देना है और इसके सामने जो है इसको रख देना है।
सेकेंडली आप लोगों ने क्या करना है गाइस कि आप लोगों ने antibiotics जो है इसको स्टार्ट करना है। अगर बॉडी में कोई इन्फेक्शन वगैरह हो तो वो इनको ट्रीट करें, क्योंकि कभी-कभी इंटेस्टाइन में भी इन्फेक्शन हो जाता है, थ्रोट इन्फेक्शन भी हो जाता है। तो दो दिन तक जो है आप लोगों ने, दो या तीन दिन आप लोगों ने सुबह मॉर्निंग और नाइट शाम को जो है इनके सोने से पहले आप लोगों ने इनको antibiotics खिलाना है। और मोस्ट इफ़ेक्टिव antibiotics जो होते हैं वो आप लोग को अभी मैं दिखा देता हूँ।
सो गाइज़, यहाँ पर कैलामॉक्स जो है Chicks और Chickens में मोस्ट इफ़ेक्टिव एंटीबायोटिक है और आप लोग देख सकते हो वन फिफ्टी सिक्स एम जी का आप लोगों ने टू या टू पॉइंट फाइव सी सी तक जो है आप लोगों ने इनको खिलाना है। एंटीबायोटिक आप लोगों ने यही यूज़ करना है।
इसको जो है कल से ओ आर एस भी पिलाई है और ये देखें, इसके अलावा जो है मैंने एंटीबायोटिक भी इसको खिलाया, लेकिन इसकी जो है अभी तक तबीयत जो है ठीक नहीं हुई। ये देखें उसी तरह ही ना खाना खा रहा है और साइड पे जो है बैठा हुआ है।
हमारा चिक या चिकन अगर ठीक नहीं हुई टू मंथ से अगर कम हो तो लास्ट ऑप्शंस हमारे पास फिर इंजेक्शन ही है तो उनको हम फिर एंटीबायोटिक्स का इंजेक्शन ही लगवाएंगे।
हमारे पास लास्ट ऑप्शन जो है इंजेक्शन का ही बच जाता है। हमने एंटीबायोटिक जो है पहले ओरली खिलाया था, अब इसको इंजेक्ट करेंगे और ये हाफ सीसी, ठीक है, वन सीसी भी नहीं, हाफ सीसी जो है हमने इनको इंजेक्ट करना है। तो ये जीना सेफ आप लोग देख सकते हो, इसके जो है काफ़ी सारी जो है लंग्स और थ्रोट काफ़ी सारी जो है उसमें वर्क करता है। तो जीना सेफ जो है आप लोगों ने हाफ सीसी इसके जो है मसल्स में इंजेक्ट करना है।
गाइस वीडियो में जो है इंजेक्ट करना मैंने दिखाया नहीं है, लेकिन इसको मैंने जो है हाफ सीसी इंजेक्ट कर लिया है और अभी तकरीबन सेवन टू एट हॉर्स बाद जो है ना इसको देखते हैं कि क्या ये ठीक हो जाएगा। और बाकी इसको जो है ओ आर एस भी पानी में पिलाया, फ्लैजिल भी इसको जो है खिलाई है। और अभी लास्ट ऑप्शन जो मेरे पास बचा था तो वो मैंने एंटीबायोटिक जो है वो इंजेक्ट कर दिया और सेवन टू एट हॉर्स जो है अभी देखते हैं कि क्या रिज़ल्ट आता है।
सो गाइज़ ये अभी आप लोग देख सकते हो कि सेवन एट हॉर्स बाद जो है हमारा चिक आप लोग माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें अभी बिल्कुल जो है ये देखें बिल्कुल माशाल्लाह ठीक हो गए और इसने खाना भी जो है स्टार्ट कर दिया है।
तो गाइज़ आप लोगों ने पूरे प्रूफ के साथ देख लिया कि पहले जो है बिल्कुल अपनी जगह पर बैठकर ना खाना खा रहा था और चल भी नहीं सकता था, काफ़ी वीक हो गया था। लेकिन एक दिन का जो है मैंने ओ आर एस और dehydration जो है इसका भी ख़त्म हो गया माशाल्लाह। उसके अलावा जो है एंटीबायोटिक्स पहले भी मैंने खिलाए थे और अभी इंजेक्शन के साथ जो है ना ये इसका माशाल्लाह बिल्कुल जो है अपने नॉर्मल हालात पे आ गए। आप लोगों ने देख भी लिया और खाना भी जो है इसने शुरू कर दिया है। तो आप लोग भी यही स्टेप फॉलो करें और जितनी भी Chicks है आप लोग के साथ आप लोग के पास तो उनको आप लोग इजीली रिकवर कर सकते हैं। तो ये थी मेरे आज की video. वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक कर दे, चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अल्लाह हाफिज़।